प्रिप को एक गजल मान लिया जा तो इसका अब मक्ता है यह कहां पर हम कर रहे हैं बहुरी मोहला भिंडी बजार में इस वक्त हूं यहां पर आये बगएर मेरा यह फूट तो रधूरा था यहां कुछ मशूर नाम हैं वहां जाएंगे कुछ मशूर चीजह हो चकेंगे जैसे सबसे पहला और बड़ा रोशन सा नाम तवक्तल सूइट्स मेरे बिल्कूल सामने है उसके बाद एक छोट अधा रेस्टरॉंट है आलू की वड़ी मिलती है इस तरह की कुछ और चीजह भी है सब देखेंगे आपके साथ उसका टेस्क शेयर करेंगे तो आईए चलते हैं उसके नाम के साथ साथ उरती चलि जाती है आप क्या सबसे अधा मशूर क्या है सबसे मशूर किया है सब से ममाइख हाजा है मलाइक खाले है मलाइक मैन आ पर अफ़ ऑफलातून भी उसकारिक पर चेय Cyrus ऑ six as planets ट्राइए मmouth अ Hoe टेसमातों आपक हाजा ट्राइग गरेंगे और मेंगो मलाई खाजा और एक इनका फलातून भी बहुत मशूर है यह तीनों चीज़े हम थोड़ी थोड़ी टेस्ट करेंगे और उसके अपनी अगली पॉइंट पर चले अगल अगल आज़े यह हमारी आइटम्स आगई यह मेंगो मलाई यह इनका अफला तून और यह मलाई खाजा मलाई खाजा का नाम मेने बहुत सुना था लेकिन आब इसको खाकर देखते हैं जाहरे सब चीज़े अलग-अलग किसम का मीठा होंगी हर मीठे का जायका भी अलग होता है थैंक यू यह थोड़ी सी उसूल शिकनी है कि मैं यहां खड़े होकर खाऊ लेकिन मुझे इस परमिशन में देदी है अच्छा यह हाथ से उठाकर अच्छा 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 इसके अंदर और यह बाहर क्या होता है बेसन होता है नहीं आपे का वह बाहरा होगा कुछ है जायक है चक्कर देखते हैं कुछ चीदे ऐसी खारों यहां पर क्वाइश होती है कि काश किसी तरह से घर ले जाओं बच्चों को भी खलाओं इतनी जबर्दोस्त हैं अब इसके अंदर मैं अपनी दवान में कहूं तो यह रबडी का मता दे रहा है यह जो अंदर ह यह यह रबडी है उपर उनन ने आटा और अड़ों क्या क्या चीज लगा रखिया है अगेन हम इस साइंस में कभी ने जाते है यह जासूस करते ही नहीं है बस टेस से मतलब है बहुत बहुत हैं यह एक कितने होता है सर यह 150 का 1 पिस होता है बहुत अचा है एक डॉड़ कि नेक्स्ट आइटम है मैंगो मलाई मैंगो मलाई या मलाई मैंगो जो भी है इसमें जरूर कुछ नो कुछ आम की आमेजिश होगी यार ताजा है बहुत ताजा यार गिरा जा रहा है जबर्दस्त है कागर देखते है दसेरी से बहर गया मेरा मून दसेरी आम से जबर्दस्त है आम कितनी जबर्दस्त के अंदर लेयर लगा रख किया और उसको परता खोया है कहने के लिए भागी सब कुछ पाया है जबर्दस्त है यह क्या रूपे किलोग है यह 12 रूपे किलोग है यह स्पेशल अफलाटून है यह इसमें ड्राइ फ्रूट होते हैं और क्या होता है देखते हैं एक बेटर बात ही है कि आज से पहले जितने भी मैंने अफ्लाटून का है उनका मीटा यहां होता है इसका मीटा यहां है सबस्के ज़्यादा खिप्षूरत बात ही है कि आप इसको खा सकते हैं वरना जो यहां मीटा होता है एक निवाले में आपका हलक करवा करते हैं एक्चुली ज्यादा मीटा करवा हो जाता है मेरे अखौर्डिक हो सकता है मैं गलत हूं लेकिन यह बहुत मा दुकान है बिल्कुर उसके बराबर में हेरिटेज पिकल्स यहां पर एक तो आप जो कोई भी दुकान का सौधा ले ले लिजाए यह खाजाना है आपको अच्छे जायते मिलेंगे यहां पर एक खास चीज़ होती है आलू अड़ी हम आलू अड़ी खाने स्पेशली यहां पानी पूरी पूरी है और जो इस पेशली हम यहां पर जिस नहीं आए है इस दुकाने वो है अलू वड़ी वह अभी अंदर से भार लेकर आ उसको चकते है और चकने के बाद यहां से आगे बढ़ेंगे यहां तो यह रोडी नहीं चीज़ एक रोडी नहीं कहा सकते है और इंवेंट हम लोग नहीं किया था अच्छी यह स्पेशल बोरी डिश है किया बड़े पत्ते आते ना उनका बनता ही है अच्छा यह अब आपको बता हूं अगर हम अपने हिसाब से इसको बता ही है क्या है यह गोष्ट में पतावे पके हुए है हमारी दिली में इसको अच्छा है डिफरेंट साइग है हमने हमारे हैं तो यह बगार गोष्ट के बनता है यहां पर ही गोष्ट में इस ही जगा बनता है स्पेशल है आयास भाई ने मुझे बताया कि पूरी मुंबई में यहां से अच्छी कहीं नहीं मुलेगी है आप रोटी के साथ खाईए हमेर्फ पुराना टाइप का महला था अभी यहां पर मल्टी लेवल बीदिंस बन रहे है ऑगनाइस तरीखे से इसको दुबारा से बसाया जा रहा है यह बीदिंग इदर तयार खड़ी है इसमें यह दुखाने इसके उपर कंस्टरक्शन हो रही है यह दुखाने भी में अपनी दुकाने अलॉट हो जाएंगी यह बड़ अच्छा डिवलपमेंट जो यह हो रहा है और यह कॉंपलेक्स ऐसा लगता नहीं कि महम्मद अभी रोट पर ही हम खड़ने है अब मुम्मा ही आएंगे खानी की नियत से तो महम्मद अली रोट जरूर आएंगे मुम्मद करें की महाला जरूर आएंगे वारी मौळा जरूर रहेंगे तो आप हजी वाप पे जरूर आयेगा हजी स्ट मशूर है मटन सीख बफ सीख और शाहिद चीकन की चीख बिए अंधर चलते हैं इनके ओनर से मिलते oh अगे की आनी दिखाते हैं आईए अच्छा YEह है और यहाः का देख लेंगे obviously अच्छा ही होगा क्या क्या चाहिए हम यहां पर आपको हमारे तो यह मशूर सीख है यह सीख आती है हमारी नेटेव प्लेस बरेली से हैं आप बरेली के कबाब अगर बंबे में खाने को मिल रहा है तो बहुत अच्छा कॉंट्रास्ट है बड़ा अच्छा क तो बरेली के कबाब खिलाई है और क्या है आपके हमारे आप फेमस बड़ी का सीख और चिकिन का सीख ओके एक दोना लगवा दीजा सब थैंक्यू सो मुच एक बड़ी खुशाइन बात है मेरे लिए यूपी में यानि संबल में बरेली में रामपूर में बहतरीन कबाब ब में इसको खाकर देते हैं हाजी कबाब पर हूँ यहां वह कबाब सीखों में लग रहे एक नदर देखते हैं किस तरह से लगाते मेरे साथ बड़े साब है वो इसको लगाएंगे उनको एक बड़ देगे है आ़ है नको पर्द़नी के साथ देखते हैं किस तरह से लगाएंगे लगाएंगे ऊशाली किस है हैं किसे वगाएंगे लगे लगाएंगे लग एके वाहाएंगे वाया यह सब हाजी कबाब के कबाब सामने आगा है, इनके मेनली जो मशूर है, वो सीख कबाब ही मशूर है, यह चिकन के है, यह बफलो के है, मैं पहले बफलो ट्राइ करता हूं, उसके बद चिकन ट्राइ करूँगा, और रंगत, टेरेंस, खुशबू, सब कुछ यहां तक ठीक त मुंबई टाइप नहीं है, बिलकुल यह बात फैक्ट है, मुंबई टाइप नहीं है, मुंबई की अपनी खुशबू है हर चीज की, यह के थिक्या की, यह के कबाब की, थोड़ा सा यूपी का टच है, थोड़ा सा दिल्ली का टच भी आ रहा है इसकंदर, ओवराल बहुत गैथ गरे इसमिल शेक कबाब खलते हैं हो से का थोड़ब में ठहके के कबाब यह थोड़े से बापवाबわか Зाल अन कबाब अच्छे हैं, रिपीट करे जा सकते हैं, अच्छे ये पदीना देते हैं, तो हमें चाहिए कि हम उसको पदीने का हख भी अदा करें, सब कुछ लेंगे, पदीना भी लेंगे, इसकी चटनी भी लेंगे, ये निबू भी नहीं छोड़ेंगे, प्याज और निबू और ये एक निवाला और ट्राइ करते हैं, अच्छा है, मेरी चिगन सीख कबाब पर लगती है हर बाद, ये फूखा नहीं होना चाहिए, जूसी होना चाहिए, ये जूसी है, टेस्में ठीक है, मसाले माइल्ड है, बंबे की आवब होवा, इनको लगी हुई है, ओवर राल सीख खाली, तवकल की मिठाईया खाली, हमें इस वीडियो को एंड करना था, ताज आइसक्रीम पर 1887 से, स्टैबलिजड है, अभी फिलाल रेनुमेट हो चुकी है, कैसी आइसक्रीम होती है, क्या खासियत है, यहीं पर पता चलेगा, हाँ जी, किदर गय है, अच्छा, ये अच्छा, ये वस्ताद है मेरे 14 साल हो गई, तो भी बना गर दिखाएंगे, अच्छा, शुबा बनती है, इसमें बनाते है, हाँ, इसमें बनाते है, हाँ, इसमें बनाते है, बस, सिंपल, कौन कौन से फ्लेवर होते हैं आपक्या, मिक्स पुरू, इस्टोबिरी, लीची, रोस्टेट आलमाद, एक मेंगो, एक पेरू, एक मेंगो, एक पेरू दीजे, और ये हैंडमेड आइस्क्रीम है, 1887 से बनती है, मुझे सुन के बहुत हैरत हुई, बहुत सारे फोटो लगे हुए, पुराने मुंबई के फोटो लगे हुए, इधर सर्टिफिकेट्स लगे ह आइस्क्रीम का टेस्क, जबान बताएगी, इस वीडियो को स्पांसर केया, सनाहरबल्स.com ने, बहुत काम के प्रोडक्स बनाते हैं, ऐसे प्रोडक्स जो डेली लाइफ में आपको घर में रखने चाहिए, सुरूत पढ़ती ही रहती है, नजला जो काम खांसी बुखार, ए बहुत अच्छी है, यह बहुत जबर्दस्ते है, मैंगो से जाद अच्छी होगी है, बिल्कुल प्यॉरली ग्वावा का फील आ रहा है, और बहुत क्रीमी है, आइसी तो ही, इनकी मैंगो भी ट्राइ करते हैं, बहुत अच्छी लगी मुझे, अमरूत की आइस्क्रीम, और इन फेक्ट उसके अंदर अमरूत के पार्टिकल्स भी आ रहे थे वह ये बात बता रहे थे के हम एक नेचरल आइसक्रीम के अंदर आपके मूह में आ रहे हैं हमें खाईए अभी आम है आम के आशक्रीम भी खा कर देखते हैं कल हमने मेंगो का पपू जूस वाला का शेक पिया अच्छा सा ब्लेंड करके खा रहे हैं बहुत मज़दार है अश्टी रूपे की कफस हैं अच्छा रहना पॉला के मसाला वी डाल लीज़े मुझे थोड़ी सी हैरत ही आईसक्रीम पर वहान सा मसाला डलता है जो ज्यादा है और ज्यादा है रहत हुँए मैंने गा लाईए यह वही मसाला है जो हम अम्रूत पर डाल कर खाते हैं अब इस आइस्क्रीम पर मसाला क्या आजीव सा कॉम्बिनेशन है खेर ट्राइ करते हैं वैद बीज करिए कमें वहते है नुपर और लगों क सबतIf Youth नने हम भी आइस क्रीड के कहते है न उसके पो मासारय डाल कर देता है तो ये हमारा बहरी महला यहां कम्प्लीट हुआ हमने तवक्कल पे मिठाईयां खाई हमने हाजी सीथ के सीथ कबाब खाए हमने आलू अड़ी खाई और हमने आखिर में ताज आइस्क्रीम काई हैंड मेड आइस्क्रीम बहुत अच्छी बनती है खेर मुझे यानि मोहमद याया को बहुत ही महला से इजादत दीजिए बहुत बहुत